आज हम आपको बताएंगे इंजिन की लीकेज की प्रावलम को कैसे दूर करें यह इंजिन हमारा पुस्ताद लीकेज है इंजिन और लीक कल रहा हो जो हमें सबसे पहले टंकी के जो यह दो बोल्ट है इनको खोलना है इसके लिए लगेगी 10 की गोटी 10 अमेंटी इससे दोनों को खोल देना है इस दोनों के दोनों बोल्ट खोलने हैं इस तरी कैसे दो बोल्ट है इने साइड में अलग रोक देना अज़ों साइड पैनल है इसमें इस स्क्रू लगे हुए है इने खोलने हैं एक स्क्रू और यह दूसरा स्क्रू यहां पर यह खोलेगा और एक साइड में स्क्रू होगा अब यह वारिश का टैम है इस विए से बाइक बहुत जादा गंदी है उसके लिए सॉरी इसी तरीके से दूसरी तरफ भी स्क्रू होंगे जो साइड का पैनल है इसमें तीन स्क्रू लग हुए हैं वह खोलने है इसे हटा के हम टंकी हटा पाएंगे अगर यह नहीं खुले तो टंकी नहीं हटेगी अब यह हम दोनों पैनल हटा लेंगे और यह पहला पैनल हटाया इस तरफ बैटरी है एक पैनल यह होगा और यह दूसरे तरफ का पैनल थोड़ा जोल लगाना पड़ेगा इसे निकालने के लिए क्योंकि यहां पर बढ़ा है जो यह थोड़ी दिक्कत करते हैं निकलने में अब अहमें जो पैटरोल का पाई पे जाओ रिटकी में ते पैटरोल जाता है उसके पाई-क वह अब थोड़ा ज्याम हो सकता है अब का निकालने में तोड़ हो सकती है sir that jail लाज यह तले सकता है इसमई में निकालने के लिए और आपका यह आगे रीडिंग वायर इससे आपका रीडिंग पैट्रोल करें वह दिखती है कितना पैट्रोल आपकी बाइक में मीटर में सो करता है आपका यह वायर और यह आपकी टंकी हटेगी है यहां से उठानी है टंकी ठीक से एक हाथ में कैमरा है उसे दिक्कत हो रहती तो मैंने कैमरा साइड में रखके फिर हटा लिए यह आपका इंजन आगे सामने को टंकी हमने साइड में रख दी निकालके अब देखिए आप कि कितना ज्यादा और लीकेज कर रहा है मेरी वाइक ती टीवीस अपाज CDs शहाल कि ऐस दो श्याद रलता है इसे पावर ड्रॉप भी होती गाड़ी को चलने में प्राउल मोगती है अब इसे खोलने के लिए इसी चार एखिर वह कॉलिये के लिए ऐसे रिजसें हमें इंजन के हैड़ के उस में लगए इस तरह के की टी होगी आठमिन की ये टी टाइप का एक पाना आएगा आठमिन का उससे खुलेगी चलो हमें खोलते हैं जली से पिर आगी देखते हैं क्या होता है इस चारू इस खुलने का बाद में आप पर जो अपर जो खुलने का बाद में आप पर जो तो पाल्स है एक साइड में रिले लगी हुए इंजन के स्पार्क प्लक के लिए ये भी खोलने पड़ेगी इसे आफ़ाने के बाद कि आपके रेट का पैनल लगाएगा और ये आपके इंजन आ गया है उपर का पैनल हटाने के बाद इस तरीके से आगए इस टाइमिंग चैन है आपके साह अब लगी हुई यहीं पे से लीकेज कर रहा है आपकी रिवर्ट पैकिंगें इए अगर ठीक से नहीं लगी रेटी जैसके अंदर डश्ट हो जाती है तो आप एंजन लीखेज करने लगता है तो हमेशे साफ करके इसे हम ठीक से साफ करेंगे यहां से जो भी इसमें डस्ट वागरा है कुछ भी और आपकी एक ट्यूब आईगी एना बॉंड यह राइज बॉंड है यह एना बॉंड सिलिकॉन की एक पेश्ट आता है यह इंजन पर यहां पर इसकी पैकिंग में लगेगी जिससे इंजन पू अब इस पर हम अपलाई करेंगे इस पर चारों तरफ को पैकिंग पर यह हमने अपलाई कर दिये ठीक से अब यह फिनिशिंग के लिए उंगली से थोड़ा साफ कर सकते हैं इसे उंगली से बराबर कर दीजिए से वह इन ठीक हो जाएगा आपको बाहर निकलता हूँ दिख पूरे अच्छी तरीके से अप्लाई करना है इस पर पैकिंग के अंदर और यह लगाने के बाद हैड को टाइट कर देना है और तरब डिम्या तरफ थीक से लगके अब वापत थी वैसी उसी प्रोसेस है जिस तरह से हमने खूला था वे वापत उसी तरह से गाड़ी पूरी दर से प्वएक्ट कर देनी है चार रसकूरों अच्छे से टाइट कर देना है आई पाकि टंकि वर फिट कर देनी है और अब दो